बूढ एवनिंग्, बहुत स्वागत है आप लोग का GS के सेसन में, जो हम लोगों ने शुरुआत किए है इसकी, जिसमें हम लोग daily कर क्या रहा हैं, कर क्या रहा हैं, इसमें हम लोग GS के previous year questions को practice कर रहा है, mix up questions हैं यहापे GS के, जिसमें आपको history, geography, politics, economics, current, UP special, सभी questions, science के भी मि सब्सक्राइब कर सकते हैं और चोटे से परिशेक साथ से करेंगे शुरुवारत मेरे ना प्रसांस तो क्ला है है अमें प्रसांस से में किया है अलल भी हूं हिस्ट्री पॉलिटी करेंट अफेर का सेसन लेता हूं और अकेडमी किसी भी कोर्स में एंडविसर लेना हो आप मेरा रिफ्रल कोड पी एस्टें उज़ करके 10% डिसकाउंट कर सकते हैं बात करने के लिए मेरा कोड पी एस्टें डालक कर सकते हैं आप अध्वांटेज की बात करें तो कभी भी कहीं भी रिकॉर्ड़ लाइव सेसन बेस्ट एजुकेटर से इंफ्रेंस होने का मौका बेस्ट कोर्स्पोंडेंस पॉर्सेस आपको मिलती हैं अनलेमिटेट कुजिस मिलता है अपको यहां पर मिलते हैं देकिसांदार 15,000 सब्सक्राइब के लिए मंडे टू फ्राइडे आयोजीत की जाए सांको छे वजे आप लोग इसको कर सकते हैं आने कट्मी एप पे जाके लॉक करने के मेरा कोट प्यस्टेन यूज़ करके लॉक कर सकते हैं मिलसन खाक की नाम का बैच है जो बैच सिरीज यहां पर चलाई ज कर सकते हैं जो की सब्जेट इसको पर वजया ना पुड़ेगा मेरे घरहं लेक पर सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर सकते हैं फीज की बात करें थे 24 महीने की फीज मातर 12,240 रुपय है, मंतली 510 रुपय महीने पिले सकते हैं, 12 महीने की फीज आपकी 8,415 रुपय है, मंतली 701 पिले सकते हैं, 6 महीने की फीज आपकी 6,885 रुपय है, 1149 रुपय मंतली पिले सकते हैं, ओफर के तया थे यहाँ पर 4 कर सकते हैं सब्सक्राइब चेह महीने बारा महीने की यहां पर भी 10% डिसकाउंट आपको मिल जाएगा मेरे रिफ्राल के माथ हम से आप किसी भी क्लास को जॉइन करने से पहले आपसे कोड मांगा जाएगा आपको अनुलाग करने के लिए मेरा कोड पीएश न डाएगा शुरुवात बिना किशी देरी के पहला सवाल है who established the RS समाज RS समाज की स्थापना किस ने की रानाडे दयानन्द सरसती या स्वामी विवेका अनन्द कोश्चन नंबर कि वन ओपन चेक वन का सी आज समाज की स्थापना किस ने की है दयानन्द सरसती या सी है ठीक है देखिए वेख्या देखते हैं आरे समाज की स्थापना द्यानें सरस्वति द्वारा 1857 में बंबई में की गई इसके बाद इसका मुख्याला जो है लाहौर बनाया गया इन्होंने वेदों की और लोटो नारा दिया द्यानें सरस्वति को भारत का मार्टिन लूथर किंग भी कहा जाता है इन्होंने बाल विवा एवं छुआ छूत जाती प्रथा का विरोत किया तथा विद्वा पुनर विवा एवं अंतर जातिये विवा का समर्थन किया आरे समाज में भारत भारतियों के लिए नारा दिया थे अगला सवाल है इसमें से किसने 1893 में सिकागो में आयजित धर्म संसद में भाग लिया आसान सवाल है तो उत्तर सभी लोग का भी आ रहा है बिल्कुल तो किसने भाग लिया था स्वामी विवेका नंद ने कई बार आयवा सवाल एक्जाम में आयए तो विश्व धर्म महासभा का आयोजन 1893 में सिकागो में हुआ था द्यादेजी का हुआ था इस धर्म संसाद में भारत का पत्रिय थे तो स्वामी विवेका नंद ने किया इस सभाम विवेका नंद ने विश्व प्रसिद्ध भासर दिया था इसमें उन्होंने कहा था कि मुझे गर्व है कि मैं एक ऐसे धर्म से हूँ जिससे दुनिया को सहनसीलता का पाट पड़ा है सिर्फ सर्भौमिक सहनसीलता में ही विश्वास नहीं रखते बलकि हम विश्व के सभी धर्मों को सत्य के रूप में श्विगार करते है तो ये स्टेट्मेंट जो है पूरा आ सकता है कभी एक्जाम है स्टेट्मेंट देख लिए किस का है ये स्वामी विवेकारण जी का है महम्मथ कासिम का नाम जुड़ा है इंपॉर्टन्ट है ये PCS 2000 17 में सवाल पूछा गया था PCS 2000 17 में कुश्चन आया था एंसर है आपका बी देवबंद आंदोलन नेना तवी का नम किसे जुड़ा हुआ है देवबंद आंदोलन से तो मुहम्मद कासिम नेना तवी इनका भी नाम देख लेगा ये देवबंद सहारनपूर में है उत्तरप्रदेश में वहाँ पर देवबंद आंदोलन जो है 866-667 की मद्द जोह संचलेट किया 2017 में जो कुश्चन पूछा गया था ये येर पूछा था उसका न 1866-1867 चलाए गया था में उद्देश से क्या था अंग्रेजी सिच्छा और पश्चमी संस्कृती पर प्रतिबंद लगाने के उद्देश से देवबंद आनोंदल की सुरुवात हुई थी नैनातवी और गंगोई जोह से संबद दित है राजा राम मोहन राय के सामाजिक धार्मिक विचारों का विरोध करने के लिए निमलिखित में से किसका प्रकासन शुरू हुआ in the order to oppose the socio-religious ideas of राजा राम मोहन राय which amongst the following was published हेराड, चंद्रिकाव, ओरियंटल इस्टार या जम ए जमसेद question number 4 अच्छा सवाल है एक चीज का प्रकासन ने प्त्रिकाव का प्रकासन किया था राजा राम मोहन राय के विचारों का विरोध करने के लिए किस चीज का सुरू हुआ था कौन सी प्त्रिकाव प्रकासन की जा रही थी सिंद्र में question number 4 be with question mark और कोई question number 4 के response करने का प्रयास करें अच्छा सवाल है important question है ये बिल्कुल ठीक है उत्तर answer है B. चंद्रिका ध्यान दिजेगा चंद्रिका का प्रकासन इस संद्र्व में किया था व्यक्य देख लेते हैं राजा राम मोहन द्वारा 1821 में सुरू किये गए किसली हुए था सैमत कि राजा राम मोहन रा ने 1921 में एक सम्वात कुमेदी का संप्रकासन किया था उसके संपादक थे भगवती चरन बंदोपद्या ने राजा राम के विचारों से असैमत होकर 1822 में समाचार चंद्रिका का प्रकासन प्रारम किया राजारा मोहन रायक के प्रगती सील विचारों को ततकालिन हिंदू रुडिवादियों ने विरोध किया, राधाकांत देव ने ब्रह्म समाज के सिध्धानतों का विरोध करने हैं तू धर्म सभा की स्थापना का भी की थी, तो ये भी कोशन पूछा जा चुका, धर्म सभा क किसने स्थापित की थी, विरोध के लिए धर्म, राधाकांत देव ने की थी, और ध्यान दिजेगा, चंद्रिका का प्रकासन किया गया था, इनके विचारों का विरोध करने के लिए, और यगर ये पूछ दे आगे बढ़कर एक सवाल थोड़ा सा, कि चंद्रिका का प्रक प्रकासन किसने किया था, तो भगवती चरण बंदो पाध्या है, ठीक है, क्लियर, अठारा सो तीस में धर्म सभा की स्थापना, निमलेखित में से किसने की, कूद of the following founded the धर्म सभा in 1830, विरोध तुन्जे विद्यालंकर, द्वारकाना टैगोर, देवेंना टैगोर, राध देखा करें भई, तो धर्म सभा की स्थापना किसने की थी, कुश्चन नमबर, एक बार लाइक शेर कर देए सेशन को प्लीज, सभी लोग, कुश्चन नमबर फाइव, पिशली सवाल के वैख्यास निकल के आ जाया गई है, बिलकुल ठीक है, अंसर है आपका D, ध्यान दिजे का राधा कांथ देव, तो धर्म सभा की स्थापना ठर्स किसमें कितने की थी, राधा कांथ देव ने, तो धर्म सभा की स्थापना ठर्स 29-30 में राधा कांथ देव ने की थी, यह एक स्थापित यह की गई, ठीक है, इस स्वर के बारे में सोचने के लिए मेरे पास वक्त नहीं है, क्योंकि अभी इस धर्ती पर बहुत काम किया जाना है, यह कथन किसका है, I have no time think about God because a lot of work has to be done on this earth, यह स्टेटमेंट किसका है भई, स्वामी विवेकानन्द, स्वामी दयानन स्वत्यदी, स्वामी रामकृष्न परमहन्द, स्वामी इस्वर्चन्द, विद्या शागर, बहुत अच्छा सवाल है, क्वेशन नमबर 6, क्वेशन नमबर 6, अच्छा क् I have no time sure के बारे में सोचने के लिए मेरे पास वक्त नहीं क्योंकि अभी इस धर्ती पर बहुत सा काम किया जाना है, यह कथन किसका है, अच्छा और नया सवाल देखे, यह स्टेट्मेंट है आपका स्वामी इस्वर्चन्द, विद्या शागर का, ठीक है, स्टिक्स का एंसर D, देखे, इस्वर्चन्द, विद्या शागर, उनिस्वी स्ताब्दी के बंगाल के प्रसित्य दार्षनिक्स, इच्छावी, समासुधारक, लेखक और परु 26 में पारित हुपा है, इस्वर के बारे में सोचने के लिए मेरे पास वक्त नहीं क्योंकि इस धर्ती पर ही बहुत काम किया जाना है, यह कथन किसका है, इस्वर्चन्द, विद्या सागर का है, ठीक है, अच्छा सवाल था, अग्रा सवाल, निमलिखित में से कौन आरे जी नहीं था, यह भी अच्छा सवाल है, क्वेशन नमर सेवन, क्वेशन नमर सेवन, रिस्पोस करने का प्रयास करें, इसका बाबा रामचंद्र, ध्यान दी जाएगा, कौन एंसर है, बाबा रामचंद्र, रामचंद्र नहीं थे, आई वैख्या देखते है, उस्वामी द्यानर सरस्वती ने 1876 में, क्या क्या था, बंबई में, आरे समाज की स्थापना की, इसके दूसरे सदस्यों में, आरे समाजी का समानता के लिए कोई स्थार नहीं था, आरे समाजी मुख्यताव, लाल लाज पत्राय, भाई परमानन्द, लाला हंसराज, ये तीनों लोग क्या थे, आरे समाजी थे, बाबा रामचंद्र, उन्नीस सो बीस में, अवध किसान आंदोलन को नित्रत, इन्होंने तालुकदारों जमिनदारों किलाफ आंदोलन सुरूप किया, इन्होंने किसानों की उच्ची किराय और करो की मान की थी, तो ध्यान दिजेगा, लाला लाज पत्राय, पाही बरमानन्द, और हंसराज, ये सब आरे समाजी थे, बाबा रामचंद, आरे समाजी नहीं थे, ठी सत्य सोधक समाज की स्थापना किस ने की, सत्य सोधक समाज वाउष फॉंडेड बाई, दयानें सरसती, जोतिबा फूले, गांधी जी, डॉक्टर बाबा साहब अम्बेड कर, कुश्चन नमबर एट, असान सवाल ही तो, बहुत ही, कई बार आय हुआ एक्जाम में, कुश्चन नमबर एट, तो सत्य सोधक समाज की स्थापना किस ने की, आसान सवाल, जोतिबा फूले ने की ठीके, तो सत्य सोधक समाज की स्थापना, 1873 में, बंबई में, जोतिबा फूले ने, यहांद ये कपकिती, इसका एर देख लेजेए, येर भी पूछ लेता है, ब्रामभण विरोधान दोलन के रूपे सुरू किया था, जिसका उदिश्च ब्रामभणों के आडंबर और उनके औशरवादी धार्मिक गरंतों की बुराईयों से निम्न जातियों को बचाना था, इन्होंने 1872 में गुलामगिरी पुस्तक भी लिखी थी, ठीकित, पुस्तक का नाम भी पूछ लेता है, इसका निम्न गरंतों के प्रतिपादक कौन है, बहुत अच्छा सवाल, राधा कृष्णन, टैगोर, अंबेडिकर या विवेका अनंद, निम्न बुद्धिजम, नौ बुद्धिवात के प्रतिपादक कौन है, बुद्धिजम, नौ बुद्धिवात के प्रतिपादक कौन है, बुद्धिजम, नौ बुद्धिजम, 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 जरूर कर दीजे अपने सिसम को दोस्तों के साथ और को रिस्पॉंस कुश्चन नंबर 9C एंसर आ रहा आप लोगों का वह बहुत अच्छा सवाल है नया सवाल है ये तो देखिए नौ बहुत धिवाद के प्रतिपादक थे कौन? डॉक्टर बी आर अम्बेडकर बहुत देखते हैं इसकी 9 बहुत धिवाद बहुत धर्म का एक सम्पृदा है जो भारती नेटा भीम राओ अम्बेडकर द्वारा निर्मित है इस धर्म के सारे अनुआई अम्बेडकरवादी बहुत दिख़ालाते हैं कौन से बहुत देखलाते हैं अम्बेटकर वादी बहुत देखलाते हैं इन बहुत देखलाते हैं इन बहुत विश्वास आदी का कोई स्थान नहीं है ठीक है वहवारिक वेदान्त के प्रतिपादक कौन है? वहवारिक वेदान्त के प्रतिपादक कौन है? पुशन नमबर 10 अच्छा सवाल है ये भी? अच्छा सवाल है जल्दी से रिस्पॉंस करने को कोशिस सभी लोग करें भाई इस सब रिक्दम नए सवाल है इस अग्जाम में आएंगे तो गडबड होने की समभावना पूरी रहती है ऐसे सवालों में एंसर है 10 का D भ्यान दिजेगा विवेका नंद वहवारिक वेदान्त के प्रतिपादक कौन थे? विवेका नंद माने जाते हैं ठीक है? आई ये वैख्या देखते है तो वहवारिक वेदान्त श्वामी विवेका नंद द्वारा लंदन में वहवारिक वेदान्त पर दिये गए चार व्याख्यानों का संक्लन है जिसमें वदान्थ का महिमा मंढन किया गया है तो वयवारिक यानि प्रेक्टिकल वदान्था विवेकानंथ निमलिखित में से फराजी आंदोलन के बारे में क्या सही नहीं है इसमें इसलाम के अनिवारे तक्तों को पालन करने का समर्थन किया, इसने विभिन इसलाम के संतों की समाधियों की पूजा के निंदा की, इसके निताओं ने केवल फार्सिय उर्दू में ही प्रचार किया, इस फांडर वाज शारत उल्ला, इट अड्वोकेटे दा अब्जर्वेंश अब अब्लिगेटरी दूटी इसलाम, इट कमंदेंट वर्शिप अद श्रीन्स और वेरियस इसलामिक संथ, इस लीडर प्रीश्ट इन पर्सियन और उर्दू अल्ली, क्विश्चन नमबर 11, यह भी नया सवाल है, क्विश्चन नमबर 11, तर देने का प्रयास करें सभी लोग, अच्छा सवाल है, फराजी या अंदोलन के बारे में क्या सही नहीं है पूछा जा रहा है? बिल्कु देखिए, उत्तर है इसका डी, ठीक, यह गलत है, बाकी सब सही है, इसके संस्थापक सरियत उल्ला थे, फराजी या अंदोलन के संस्थापक कौन थे? सरियत उल्ला, इसमें इसलाम के अनिवारे कर्तब्यों को पालन करने का समर्षन किया गया, बिल्कु सही बात ह इसने विभिन इसलाम के संतों की समाधियों की पूजा की निंदा भी की थी, यह भी सही बात है, ठीक, रख्या देखते हैं, बंगाल के फरीदपुर, में हाजी सरियत उल्ला, हाजी सरियत उल्ला ने फराजी आंदोलन की निव रखी थी, इसने हाजी सरियत उल्ला ने, कहा पर बंगाल के फरीदपूर है फराजियों ने इसलाम के मानने करतब्यों को मानते हुए बिटिस सासन को खाड फेकने के लिए संगर्स किया था शरी तुल्ला यह उसके पुत्र दादू मिया ने जमिदारों के सोशन के खिलाब किसानों यह जोतिदारों को संगठित करने का प पहले रोशन वारकरी संप्रदाय का की मुख्य पीठ अवस्तित है दा मेन सीट ऑप वरकरी सीट इस सिट्वेटेड एट स्रिंगेरी पंधरपुर नदिया वारांसी बताइए वारकरी संप्रदाय की प्रमुख पीठ कहां अवस्तित है कि कुशन नमर्ट ट्वेल अच्छा सवाल है और लाइक सेशन को जरू करते हैं सभी लोग देखें एंसार है इसका पंधरपुर तो जो आपकी वारकरी संप्रदाय है उसकी मुख पीठ कहां पर अवस्तित है पंधरपुर में वारकरी संप्रदाय का उद्धव दक्षिड भारत के पंधरपुर नामक इस्थान पर विक्रम समवन्त की तेरविश अताब्दी में हुआ था इस संप्रदाय के प्रवर्थकों में संथ ज्यानेश्वर का इस्थान महत्तपुर नामके दो महत्तपुर गरंतुग रश्ना कर वारकारी संप्रदाय के सिध्धानतों को इस फश्ट भी किया हुआ सती को डैस में दंडनी अपराद भोसित किया गया सती दिकलेर्ड एर पनिशिबल ओफेंस इन किस एर 1727, 1729, 1829, 1834 आसान सवाल है बहुत सी उत्तराराब लोग का सी उत्तराराब सभी लोग का बहुत अच्छे एंसर है आसान सा 1832 तो सती प्रता को राजाराम मोहन राए के प्रयासों के द्वारा भारत के गवर्नर जनरल लॉड विलियम बैंटिक के कारिकाल 1838 से पैतिस के समय 1839 में नियम सत्रा के द्वारा क्या कर दिया गया था प्रतिबंधित कर दिया गया था यह कौन कहता है कि यदि धर्म शामाजिक सुधारों का समर्थन नहीं करता तो उसे बदल देना चाहिए क्योंकि वो मानो द्वारा रचित है who says that if the religion does not sanction social reform it should be changed as it is manmade Gopal Hari Deshmukh, Swami Vivekanand, B.G. Tilak, Dada Bhai Naroji C. Tarara और कोई Q. 14 यह कौन कहता है कि यदि धर्म सामाजिक सुधारों का समर्थन नहीं करता तो उसे बदल देना चाहिए क्योंकि वह मानो द्वारा रचित है यह बहुत अच्छा देखी statement based question UP pieces में बहुत आते हैं आप लोग उन्हें देखा होगा पिछले सालों के paperों में खासता और से history में statement based question दो तो रहते ही रहते हैं तो statement based वालों क्योंकि हम लोगों को ध्यान विश्यस रूप से देना चाहिए एंसर है गोपाल हरी देश्मुख किसने दिया है statement यह गोपाल हरी देश्मुख का आईए वैख्या देखते हैं पश्चिमी भारत के सुधारक गोपाल हरी देश्मुख ने जिन्हें जंता लोग ही तवादी कहती थी वे मराटी भासा में लिखते थे उन्होंने कहा था कि अगर धर्म सामाजी सुधार की अनुमती नहीं देता तो उसे बदल देना चाहिए क्योंकि धर्म को मनुस्थ से नहीं बनाया है और बहुत पहले लिखे गया धर्मग्रम्त हो सकता है बात के काल में प्रासंगिक नौ गुड इवनिंग स्वागत है चल तो एंसर हुआ गोपाल हरी देश्मुख निम्नलिखित नेताओं में से किसने जनजाती उत्थान हेतु कारे किया है विच आप फॉलोइंग लीडर है वर्क्ट फॉर ट्राइबल अपलिफ्टमेंट महात्मा गांधी, एवी ठककर, डॉक्टर बी आरंबेटकर, जग जीवन राम बी उत्तर आ रहा है आप लोग का, कुश्चन नंबर 15 हाँ थोड़ा सा, थोड़ा सा, बहुत ज्यादा नहीं, थोड़ा सा, अच्छली मेरी क्लास शे बज़े से है प्लस वाली, उसकी वज़े से क्लास छोटी रह जादी, इस वज़े से बाकी हो जाएगा एक तारिक से सब सही हो जाएगा, राइट टेम हो जाएगा एंसर है आपका, एवी ठककर, ध्यान दीजेगा, ठीक है एवी ठककर एक भारती सामाजी कारे करता थे, जिन्हों ने गुजरात के आदिवासियों के उत्थान के लिए कारे किया वे 1944 में गोपाल कृष्ण गोकले, द्वारास थापिस, Servants of Indian Society के सदसे बने, तथा 1922 में भील सेवा मंडल की स्थापना की सवाल आ सकता कि भील सेवा मंडल की स्थापना किसने की, तो ठककर बापा के नाम से भी इंको जाना जाता, ध्यान देजेगा तो A. V. ठकर ने जो है क्या की भील सेवा मंडल की स्थापना की थी 1922 में सवाल आसकता एकजाम में भील सेवा मंडल की स्थापना 1922 में A. V. ठकर जिन्हें ठकर भापा के नाम सजाना आता तो उन्हों नहीं की थी उनीश्वी बीश्वी सदी को किस सामाजिक धार्मिक आंदोलन ने गुहा रहश्यवाद प्रथाओं को अपनाया विच सोचियो रिलीजियस मोमेंट ऑफ 19-20 सेंचरी अडॉप्टेट प्रेक्टिस टुबी ओक्लट मिश्टिसिस्म थियोसोफिकल सोसाइटी आरे समाज ने ब्रह्म समाज ने गुर्द्वारा सुधार अंदोलने उस्लोका सी उस्लोका ए विश्चन नमबर सोला एंसर है आपका ए थियोसोफिकल सोसाइटी ठीक है थियोसोफिकल सोसाइटी ने गुहार हैश्रिवाद की प्रथाओं को अपनाया था ठीक है देखते हैं वेक्ट क्या तो 1926 सदी में Theosophical Society ने गोहर है श्रिवाद प्रथाओ को अपनाया Theosophical Society की स्थापना एक रूशी महिला ब्लावास्की और अमेरिकी सैनेक अफसर करनल अलकाट ने 1875 में कहा की थी नियॉयॉक में की थी स्थापना इसकी और इसका अंतराष्टि मुख्याले मदरास के अड्यार में 18022 में इसने त्थापित किया गे था अएरिज महिला अयी बेसंट 1888 में इसससाइटी की सदस्से बनी तो ये भी सवार पूचा जब चुगा है किसने सुध्धी आंदोलन का समर्थन किया which among of the following organizations supported सुध्धी movement आसान सवाल है आरे समाज, ब्रह्म समाज, देव समाज या प्राथना समाज question number 17 question number 17 response कर दें सभी लोग like, share भी प्लीज जरू कर दिजे सभी लोग question number 17 आसान सवाल तो किसने की थी? आरे समाज में, ठीक है सुध्धी आंदोलन का समर्थन किसने के समर्थन किसने किया था? आरे समाज, आई वेख्या देखते हैं तो आरे समाज ने सुध्धी आंदोलन का समर्थन किया आरे समाज की स्थापना ठार सो पिछ चप्तर में दैना सरस्वती ने बंबई में की थी आगे चलकर आरे समाज का मुख्याला कहा हो गया था लहोर इस्थापित हो गया जी रिसअब सिंग विधवा पुनरविवा अधिनियम इन में से कौन से गवर्नर जनरल के कार में पास हुआ विडो रिमेरेज एक्ट वाज पास तुरिंग दे गवर्नर जनरल्शिप आफ बेंटिक, डलहोजी, कैनिंग, लौरेंस विधवा पुनरविवा किस कौर्णर जंगल के कार में पास हुआ था वपन चेक C कुश्चन नमबर 18 आस तो C बिल्कुल ध्यान दिजेगा C ओ का उत्तर ठीक है कैनिंग विधवा पुनरवा विदनियं किसके कारले में पारिष हुआ था कैनिंग के तो लॉर्ड कैनिंग का सासन काल 1856 से 1863 था कब तक कैनिंग का 1856 से 1863 तक उसी समय 1856 में ही विधवा पुनरविवा अधिनियं पारिद किया गया विधवा पुनरविवा की स्तिती के सुधार लाने के लिए विधवा पुनरविवा अधिनियं बना और विधवा विवा को वैद करार देते हुए और इनसे पैदा होने वाले बच्चों को भी वैद माना गया विधवाओं के कल्याट से जुड़े अन्य नेता पश्चिम भारत में विष्णू सास्त्री और करवे महोदे थे 1899 में धोदो केशव करवे ने पूना में विधवा आश्रम की स्थापना किया कि देखी यह कोचन पूछा गया है के पूना में विधवा आश्रम की स्थापना किन से की थी तो केशव करवे ने किया था ठीक है उन्हों से 1906 में बंबई में करवे नेहीं बंबई में 1906 में क्या किया था प्रथम भारती महिला विश्रुविद्याले की स्थापना भी की थी ये भी क्यों कई बार आ चुका एक्जाम में कि पहला जो पहला भारती महिला विश्रुविद्याले स्थापित हुआ था किसने किया था कहा किया थ ठीक है निम लिखित में से किस ने बहु विवा नामक पुस्तक लिखी है राजाराम मोहनरा, इस्वर्चन विद्यासागर, रमाबाई, रवीनाट टैगोर बहु विवा पुस्तक किसकी है हलो कांचा बताईए भाई बहु विवा पुस्तक किसकी है बहु विवा भी उत्तरा रहा आप लोग का और कोई रिशब गैस भी कर लेंगे सही हो जाएगा एंसर है इस्वर्चन विद्यासागर सुसमा ठीक देखते हैं बहु विवा नामक पुस्तक की रशना का स्रे इस्वर्चन विद्यासागर को है इनी के प्रयासों से 1856 में विद्वा पुनार विवाद नियम पारित हुआ इसमें विद्वाओं को पुना विवा की अनुमती प्रदान की गई वे इस्तरी सिच्छा के प्रबस अमर्थक ते इनुने अपनी पुस्तक बार्नो पोर्चियो देख लिए यह का इसका नाम बार्नो पोर्चोय पत्र से परिचय ये भी पूछा जा चुका कुश्चन बहुत पहले कि पत्र से परिचय जिसका नाम बंगाली में बॉर्णो परिचो लिखाता है इन्होंने पत्र से परिचे बंगाली भासा में परिस्क्रित किया और इसे समाज के आम लोगों के लिए सुलब बनाया इन्होंने जॉन इलियड ड्रिंक वाटर बैथून के सास मिलकर इस्तियोग सिच्छा के लिए बैथून कॉलेज की स्थापना भी की थी और इन्हीं स्कूलों की स्थापना की थी ठीक है वो एबॉलिष्ट सती सिस्टम सती प्रथा पर प्रतिबंध किसने लगाया असान सवाल बॉर्रें हैंस्टिंग लॉड कर्जन विलियम बेंटिंग लॉड कैनिंग कुस्चिन नम्बर 20 बहुत ही हलुआ सवाल है ये तो बहुत असान चलिए एंसर है विलियम बेंटिक आसान सवाल सभी लोगा सी आ रहा है ब्लू कुल तो विलियम बेंटिक ने 1829 में नियम 17 रेगुलेटिंग नियम सत्रा 1829 का के तहट सती प्रथाव का उन्मुरन के दिया बेंटिक ने के सामाज इस धारवाधिक महत्रथा कान था राजारा मोहन राज जैसे प्रगती सीर विचारकों ने इस प्रथा के उन्मुरन महत्रथा कान प्रयास किया गुड़ इवनिंग सभी को त्भागा अंदोलन सन ne so čia is में बंगाल में आरंभ ओ लगत्ता कि रीक के अरंभ विच्च की नितरत में बहत्यास्टी कानग्रेस काने ज्यत्रत में याUD स्वरमिक्संग के नितरत में बताईे रूंबर 21 21 का बी उत्तर सभी लोग का आ रहा है और लोग रिस्पॉंस करतें लाइक भी जरू करतें सेसं को बिल्कुल ध्यान लिजेगा त्यभागा अंदोलन शुरू हुआ था किसान सभा के नित्तत में ठीक व्यक्ष्या देखते हैं किसान आंदोलन 1946 का बंगाल के तेभागा अंदोलन सरवाधिक ससक्त आंदोलन था इसमें किसानों ने फ्लाइड कमीशन की सिपारिस के अनसुरूप फ्लड कमीशन स्वरी फ्लाइड है फ्लड कमीशन की सिपारिस के अनुरूप के दरगटा कर एक तिहाई करने के लिए संगर्श फुरू किया था यह आंदोलन जोद्धारों के विरूत्य बटाईदारों का आंदोलन था ते भागा आंदोलन फसल का दो तिहाई हिस्टा उत्पीडित बटाईदार किसानों को दिलाने का आंदोलन था ठीक है? आपको उसको जॉइन कर सकते हैं इसी के साथ साथ आपको क्लासेस मिल जाएंगी एट पीम पे डेली करेंट अफेर की तो एंसर आ रहा लाला लाश्पत राह सभी लोगों का क्विश्चन नमबर 22 एंसर है बिल्कुल ए सही आपका लाला लाश्पत राह इंडियन कॉंग्रेस की स्थापना सन 1920 में कोई थी और प्रथमा दिवेशन 31 अक्टूबर 1920 को बंबई में आउजित हुआ था इसा दिवेशन के देखता लाला लाश्पत राह द्वारा की गई थी बड़ा सा सवाल अच्छा सा सवाल, इंपोर्टन सा सवाल नील के उत्पादकों के अत्याचारी आचरण के प्रती कास्तकारों का विरोध पीजन्ट रेजिदेंस टूदा अप्रिशेशिव कंड़क्स आफ प्लांटर्स नई खोश के कारण विश्व बजार में इसका लापकारी होना नील की खेती के राष्टी नेता उजारा विरोध किया जाना है या उत्पादकों के उपर सरकार का नियंत्रण बताईए किस कारण से बीसवी सर्ताब्दी के आराम में नील की खेती जो ही प्रभावित हो गई उसक्या हास हुआ पुश्चन नमबर 23 बहुत अच्छा सवाल है यह A, B, C, D सब आ गया देखिए एंसर है आपका इसका B है B सही कर लेना नई खोजों के कारण विश्व बजार में इसका अलाबकारी होना It's Unprofitability in the World Market Because of New Inventions नई रसायनिक रंगों की खोज कर ली गई थी इसकी वज़े से सवाला देखिए Blue Gold Blue Gold की उपमा से प्रसिद्ध नील जिसे 19 सताबदी के अंत में जर्मनी के रसायनिक रंगों ने नील बजार को लगभग-लगभग समाप्त कर दिया नील की खेती 19 सताबदी में अपने चरम पर थी इसकी उत्पादबक्ता का अंदाजा इससे ही लगता था कि वर्स 1856 में भारत में लगभग 19,000 टन नील का उत्पादार होता था वही अध्योगी कांती के बाद 1914 में घटकर 1100 टन रह गया था जिस कारण चमपारण में यूरोपिय निलहे अपने खाने बंद करने के लिए बाद दुए इसी कारण किसान के तीन कठिया प्रणाली यह नील की खेती से मुक्त चाते थे कालांतर में सी प्रिष्ट भूमे में गांधी जी ने चमपारण सत्याग्रह का भी आरंब किया था तो जर्मनी में क्या हुआ था नया रसायनिक रंगों की खोज हो गई थी और उसके कारण इसका जो मामला था खतम हो गया ठीक है यह ऐसे ही समझिये कि 5G आ गया तो आप क्या कोई 2G का सिम्ग लेगा या 2G कनेक्शन लेता नहीं अब सब 5G जैसे पहले CD हुआ करती थी उसके बाद pen drive आई अब pen drive भी खतम हो गया अब drive आ गई गूगल ड्राइव इसी तरीके से इवल्यूशन को आज तालुकदार कौन थे इस्मॉल कल्टिवेटर छोटे क्रिसक लार्ज लेंड होल्डर एक बड़ा जमीदार जो धार्मी किस्थानों की विवस्था करता था तालुकदार कौन थे कुश्चन नमबर 24 तर B आ रहा है मैक्सिमू लोगों का भाई एंसर B ही है इसका एक बड़ा जमीदार ध्यान देजेगा तालुकदार कौन था एक बड़ा जमीदार व्यक्ख्या देखते हैं तालुकदार कुलीन वर्ग्त थे जो मुगल सासन और ब्रिटिस सासन के दौरान बड़े भूमी के मालिक होते थे ये वनशागवत्था तालुकदार को करों का इकठा करने की जिम्यदारी प्रदान की गई थे और ये बड़े जमीदार गवा करते थे ठीक है भी उत्तर सही है 19-20 सताबदी में मोपला क्रिस्को ने निमलिखित में से किसकी निरंकुस्ता के विरुद्ध विद्रो किया निजाब मोपला क्रिस्को ने जो किसके खिलाब विद्रो किया था तो आप लोग का अभी उत्तर है सभी लोगों का कुश्चन नमबर 25 आई ये व्याक्या देखते हैं पहले तब एंसर देखेगा न उन्निस्वी सताबदी में 1836 से लेखे 1854 के बीच मोपलाओं ने 22 विद्रो हुए जो मुख्यता दक्षिर मालावार के इनाडू और वल्ला नाडू तालुकाओं में हुआ मोपला या मोपली या मोपिला विद्रो इसलिए सामप्रदाइक हो गया क्योंकि अधिकांस जमिदार या भूँ स्वामिकों थे हिंदू थे कास्तकार अधिकांस मुशल्मान थे मोपला विद्रो 19 सताबदी में अत्यधिक आत्मगाती हो गया क्योंकि इन मोपलाओं के मन में ये भावना आ गई थे कि मोपला लड़ता हुआ मारा जाएगा वो अहीदियों की तरह जिहादियों की तरह सिधे स्वर्ग जाएगा पुशामी कौन थे नंबुदरी और नायर जैसे उच्च जाती के हिंदू थे इसलिए यह विद्रोग सामप्रदाइक हो गया इस आंदोलन के नेता अली मुसलियार थे कौन थे अली मुसलियार तो क्या होगा इसका एंसर हिंदू जमीदारों के विद्रोग जो है इनका विद्रोग हुआ था खीक है ब्रिटिश सास्कों के विरुद्ध नहीं तो कन्फ्यूज नहीं होना मोपला विद्रोह किसे खिलाफ हुआ था हिंदू जमीदारों के खिलाफ निमलिखित विद्रोहों में से किसको बंकिमचन चटरजी ने अपने उपन्यास आनंद मंथ में उल्लेक करके प्रसिद्ध किया विष्णुपूर तथा भीरगुमी विद्रोह या सन्यासी विद्रोह असान सवाल है ये उत्तर सभी लोका आ रहा है बहुत ही आसान सवाल है तो आनंद मठ में किसका उल्लेक है आपका सन्यासी विद्रोह का में तो सन्यासियों के अधिकांस संक्राचारे के अनुवाई थे इन विद्रोग की इसपष्ट जानकारी बंकिमजन चटरजी के उपन्यास आनन्द मट से मिलती है बंगाल में अंग्रेजी हुकूमत कायम होने पर जमिदार क्रिसक सिल्वकार सभी किस्ति बत्तर हो गई थी इसके अलावे बंगाल का 1770 का भयानक अकाल अंग्रेजी सरकार दोरा इसके प्रती की गई उदासींता इस विद्रोग का प्रमुक कारण थी भारती जनतार के तिर्थ इस्थानों पर लगे प्रतिबंध ने सांत सन्यासियों को भी विद्रोग करने पर मज़ूर कर दिया वारन हैंस्टिंग एक लंबे अवियान के पस्चाथी इस विद्रोग को दबा पाया थे तो कॉश्चन एक बार ये भी आ चुका है कि सन्यासियो विद्रोग को दबाने के कारे किसने किया था तो वारन हैंस्टिंग ने किया था ठीक है किसने किया था वाज थे कुका अंदोलन को किसने संगठित किया कुका मुवम्मेंट वाज और गुरू रामदास गुरू नानक गुरू नाम सिंग गुरू गोविन्द सिंग कई बार आए हुआ सवाल एक्जाम में कुश्चन नमबर 27 कुश्चन नमबर 27 सी उत्तर मेक्शिमम एंसर है गुरू राम सिंग वुका अंदोलन को संगठित करने वाले थे कौन गुरू राम सिंग वुका अंदोलन जो पंजाब में 1840 से लेके 72 कहां पर फुआ था गुका अंदोलन पंजाब में पहला था मुख्य तक किसान अंदोलन था 1863 में बालक सिंग की मृत्यू के पस्चाथ उनके सिस राम सिंग कुका अंदोलन की नेता रहे 1872 में अंदोलन के प्रमुक नेता राम सिंग को बर्मा रंगून निर्वासित कर दिया गया और 1855 मुन की वही पर मृत्य हो गया एक बार एभी सवाल आ चुका है कि राम सिंग को कहां पर निर्वासित किया गया था तो कहां पर बर्मा यानि की रंगून में बंगाल के तिभागा किसान अंदोलन की क्या मांग थी? The demand of the तिभागा present moment in Bengal was जमिदारों के हिस्सेदारी को फसल के आदे भाग से कम करके एक दिहाई करना भूमी का वास्पिक खेतीहर होने के नाते भूश वामित्तु क्रिश्कों को प्रदान करना जमिदारी प्रथा का उन्मूलन तथा क्रिशी दास्ता का अंद क्रिश्कों के समस्त रिड़ों को रद करना तो जो तिभागा अंदोलन था बंगाल का उसकी मुख़् डिमांड क्या थी? ये पूछा जारा आपसे ए उप्तर आ रहा है सुभी लोगों का कुशन नमबर 28 बिल्कुल एंसर क्या है? ए जमिदारों की हिस्सेदारी को फसल के आधे भाग से कम करके एक तिहाई करना जमिदारों को जो इस्सेदारी दियाती थी फसल में उपहले आधी दी जाती थी इनका अंदोलन था कि इसको एक तिहाई किया जाए तो तिहाई भागा अंदोलन वर्स 1946 में चलाया गया ये बंगाल का सारवादि ससक्त अंदोलन था इस अंंदोलन द्वारा बटाईदारों ने यह मांग की थी क्योंकि उपज का ती भागा अर्था एक तिहाई भाग जमिदारों को प्रदान किया जाया और दो तिहाई भाग बटाई-दारों को मिलना चाहिए ये जोददारों के विरुद्ध बटाईदारों का अंदोलन था देखिए कि उपर सवाल इस तरीके से भी आ चुका है कि जोददारों के विरुद्ध बटाईदारों का अंदोलन का किस नाम से जाना जाता है तो तेभागा अंदोलन के नाम से जाना था जिसका year 1946 बिसिकली कह था, बंगाल में, जिसे कमपारांप सिंग, कमपारांप सिंग और भवन सिंग, नाम इन्के निताओं के अपना नित्रत्रत Cul reference किया था, तेभागा अंदोलन को, एउध्या सिंग के शब्दों में, तेभागा अंदोलन ने हिंदू, मुसल्मान और आदिवासी किसानों की संग प्रामी एक्ता कायम की अंतिता 1950 में कॉंग्रेस सरकार में वर्गाधार विधेव पारित कर अंदुलन कादियों की मांगों को क्या कर दिया पूरा कर दिया संभलपूर के अनेक ब्रिटिस विरोधी विद्रो का नेता निमलिखित में से कौन था कुछ अमंग अफ फॉल्विंग विद्र अंटी बिटिस रिवोर्ट इन संभलपूर तीरसिंग सुरेंद्र भाई कट्टे बोमन या साहीद आमध बरेल्वी 29 एंसर इसका देखे सुरेंद्र साही ठीक है संभलपूर में जो विरिटिस विरोधी विद्रो के नेता थे वो कौन थे सुरेंद्र साही देख लिए बैख्यास की उडिशा के संभलपूर में आंत्रिक मामलों में अंगरेजी सरकार द्वारा कियेगा हस्ताच्चेप के पर दिखे लिए बैखे सुरेंद्र साही ठीक है संभल पुर्ण रिटिक में आंगरेजी सरकार द्वारा किया अंगरेजी जो विरोधी विरोधी पुनासक्री हो ऑगे और 1889 विद्रों में अंगरेजों के खिलाब गुरिल्ला युद भी लड़ा सरदार तिरत सिंग 1833 में 182 आदिवासी के नेता थे निम्लिकित में से कौन सा इस्थान गडकरी विद्रोह का केंद्र था बिहार सरीफ कोलापूर सूरत या सिलहट which of the following place was the center of the गडकरी rebellion बहुत असान सवाल है कई बार आचुका एक्जाम है तो कहां पर केंद्र था भाई कोलापूर महराष्ट ठीक है कोलापूर महराष्ट 1844 के पस्चात कोलापूर राज के प्रसासनिक पुनरगटन होने कारण बहुत संतोस उत्पन हो गया गडकरी वंसा नुगत सैनिक जाती के थे ये मराठो के दुर्गों के सैनिक के रूप में काम करते थे उनकी छटनी कर दे गई बेकारी क्या प्रश्ण संवन देख सामने देखकर गडकरीयों ने विद्रो कर दिया और संवन गड़ और भूदर गड़ के दुर्ग को जीत करिया तो पागल पंति विद्रो वस्तुता एक विद्रो था भीलों का गारों का कोंडों का कोलियों का बताए पागल पंति विद्रो Rebellion was indeed a rebellion of Question number 31 B और A उतर आ रहे है पागल पंती विद्रो यह दिखता, देखे बैख्या पागल पंती विद्रो जो था पागल पंती विद्रो करमसा द्वारा चलाए गया अर्ध धार्मिक प्रकृति का विद्रो था जो सत्य समानता भाईचारे की जिद्धानत के समर्था नेतू था करमसा का पुत्र तथा उत्राधिकारी टीपू मीर धार्मिक और राजनेतिक उद्धेसों से परिद्धा उसने जमिदारों के द्वारा दिये गया अत्याचारों के विद्रो कर दिया ठीक कहां क था, गारों का ये ठीक है, जी मांद सूं, 1924 का बंगाल का तारकेश्वरांदोलन, निम्न लिखित में से किसके विरुध्ध था, तो तारकेश्वरांदोलन कहां का था भाई, पहले दिये समझे під बंगाल का, कब हुआ 1924 में? मंदिरों में ब्रष्टाचार के विरुद्ध था हिंसा के राजनेतिक नेताओं की रिष्टारिय और साम्प्रदाइक्ता कुछ नमबर 32 तारकेश्वार अंदोलन यह मैक्सिमून लोग उक्तरा रहा है बिल्कुल ठीक है करपसन इन deprived मंदिरों में भ्रष्टाचार के विरुप्त यह तारकेश्वार अंदोलन 1922 में बंगाल में हुआ 1924 का बंगाल का तारकेश्वार मंदिरों में व्याप्त भ्रष्टाचार से था, ठीक है महराष्ट में रामोसी कृष्षक जथ्था किसने स्थापित किया था वो फाउंडेड रामोसी कृष्षक जथ्था इन महराष्ट नयामूर्थी रानाडे, गोपाल कृष्ण गोखले, वालवन्त फड़के या जोतिबाब फूले महराष्ट में रामोसी कृषिक जप्था किसी उत्तरा रहा है सभी लोग का तैतिश आसान सवाल है एंसर है आपका वासुदेव बल्वंत फड़के क्या एंसर है वासुदेव बल्वंत फड़के महराष्ट में रामोसी कृषिक जप्था किस ने स्थापित किया था वासुदेव बलवंथ फड़के ने तो महराष्ट में रामोसी करिसक जथा को वासुदेव बलवंथ फड़के ने 1879 इसway में स्थापित किया रामोसी में किसानों को 150 सदस्षि संगठन बनाए गयार किसानों ने जमीदारों के अत्याचायर के गुरुद्ध जो है विद्रो छेड़ दिया देवबंध आंदोलन यूपी संख प्रांत में किस वर्स में प्रारंब हुआ देवबंध मोमेंट इन यूपी स्टार्टे इन दे इयर PCS 2017 का सवाल है थर्टी फोर का उत्तर देने का प्रयास करें सभी लोग कोशन नंबर थर्टी फोर एंसर क्या है 1866 काहा पर है देवबंध यह उत्तर प्रदेश में देवबंध जगे कहां पर है GP में कहां पर है देवबंध उत्तर प्रदेश में भई देखी वैख कैसी में यह आ जायएगा आ सहारनपूर कहां पर सहारनपूर ठीक है सहारनपूर सहारनपूर मुहम्मद कासिम नैना तवी युम रसीद एहमद गंगोई ने 1866 में उत्तर प्रदेश के देवबंद में इसलामी मदर्से की स्थापना किया अंग्रेजी सिच्छा पास्चात सहस्पृति की व्रोद में चला 1921 का मोपला विद्रो हुआ था दा मोपला रिवोल्ट आफ 1921 तुक प्लेस इन तिलंगाना विधर्ब मालाबार मालाबार या महराथा वाड़ा पुस्चन नमबर 35 तो डेली 8 पीम पर करेंट अफेर का सेसन होता है डेली 8 पीम पर अनकेडमी एप पर डिस्क्रिप्टिप्टर बॉक्स में प्रोफाइल लिंक है यह उसके माध्यम से या डिरेक्ट आप अनकेडमी एप पर जाके यूपी पीसे और यूपी ट्रेपल सेक्षन में 8 पीम वाली क्लास सर्च कर सकते हैं अनलॉक करने के लिए मेरा कोर्ट पीसे नियूज करके क्लासेश ले सकते हैं डेली 8 पीम पे ये सेसन आप लोगों को मिलता है करेंट अफेर का एंसर इसका मालावार ठीक है तो मोपला विद्रो केरल के मालावार छेत्र में 1921 में हुआ था यहाँ पर कास्तकार अधिकतर बटाईदार मुसल्मान थे और जमीदार अधिकतर हिंदू थे आंदोलन जमीदारों के सोशन के खिलाब जो है ये हुआ था ठीक है देखें फीस की अगर बात करें तो 24 महीने की जो फीस है वो 12,240 रुपए है दो साल के और यहाँ पर 4 मंत का एक्ष्टा सब्सक्रिप्सन अभी आफर के तैट मिल रहा है 510 रुपए महीने में भी आप ले सकते है 12 महीने की जो फीस है 8,415 रुपए है 701 रुपए महीने की अधार पर भी इसको ले सकते हैं तीन मंत का एक्ष्टा सब्सक्रिप्सन आपको फ्री मिल रहा है और 6 महीने का जो फीस है 6,885 रुपए है 1148 रुपए के मंतली पेइमेंट पर आप ले सकते हैं 10% डिसकाउंट और बताये गए ऑफर को प्रात करने के लिए आप रिफरल कोड़ मेरा कोड़ फीस टेंड डाल के यह ऑफर और इस फीस में आप प्रात का सकते हैं तो मेरा कोड़ डालता ही आपको 10% आफ मिल जाएगा फीस में ठीक है 10% आफ एक बिहार के लिए आपको पता 67 BPSC का नोटिफिकेसन आचुका है 30 तारी से फार्म बरे जाएंगे तो ऐसी ज़सा में आप बिहार के लिए और यूपी की कमबाइंड टेयरी 6 महिने 12 महिने 24 महिने के तौर पे बिहार और यूपी के सब्सक्राइब कर सकते हैं यहां पर आपको 10% इसकाउंट के लिए रिफ्रल कोड के रूप में मेरा कोड यूज करना है प्येस टें 6 महिने की फीस कितनी 7,960 12 महिने की फीस 10,620 24 महिने की फीस 14,620 रुपए तो इसमें फीस में आपको क्या है कि बिहार और यूपी के कम्प्लीट प्री मेंस दोनों की तैयारी जो है मिल जाएगे तो अपने स्थार पे आप 12 महिने 6 महिने 24 महिने जो आपको उचित लगे उसकी लेकर तैयारी कर सकते हैं बक्स बाउंटी कारिक्रम के तहट अनकैडमी के किसी वीडियो किसी कंटेट पर आपको कोई शिकायत आपती है तो इसकी सिकायत आप tuhन अनकैडमी कर सकते है शिकायत सही पाई जाने पर आप लोग को जी दिनाम जो है दिया जाएगा एट पीम पे डिली आप लोगो मिलता है करेंट अफेर का सेशन अनकैडमी एप पर पूरी तरीके से फ्री सेशन होता है अनलॉक करने के लिए आपको बिरा कोड पियेशन डालके अनलॉक कर लें आसको यह टेलिग्राम का चैनल है लेट्सक्राइक यूपी एकजाम इसको आप जो है सर्च करके टेलिग्राम पर जॉइन कर सकते हैं वहाँ पर पीडिएफ नोट्स और क्लास के नोटिफिकेशन जो हैं उपलब्द कराए जाते हैं आप लोगो इस चैनल को आप लोग जरू जोइन कर लें चैनल सब्सक्राइब भी कर लेजिए यूट्यूब वाला और लाइक शेर भी जरू कर दीजे सभी लोग लाइक शेर सब्सक्राइब जरू कर दीजेगा जिसने सब्सक्राइब नहीं किया तो जरू कर ले और अने अकेडमी किसी भी कोर्स में अडिमिसर लेना हो आपको आपको किसे मित्र को मेरा रिफ्रल कोड जरूर नो को रिफर कीजिए PS10 डेली एक सेसन 5 पर रता है आप इसको जॉइन कर सकते 5 पे सेसन को GS सेसन और इसी क्रम में आपको 8 पे मिलता है एप पर सेसन करिंट अफेयर का और सासा 6 पीम पर आपको सेसन मिलता है प्लस पर मेरा प्लस पर आने के लिए आपको रिफ्रल कोड मेरा कोड प्येस्टेन यूज़ करना हो ठीक है चलिए तो बहुत-बहुत धन्यवाद नमस्कार और हम लोग आप मिलते हैं नो-नो बस यही कुश्चन थे 35-40 कुश्चन हम लोग लेकर आते हैं डेली बेस पर 35-40 कुश्चन व्यक्या साहित कराते हैं आठ बजे अनकेडमी एप ओले सेसन पर आईए सभी लोग और 6 बजे प्लस का सेसन होगा उसके सभी लोग मिलेंगे यह दोनों सेसन में आपका वेट होगा जी अभी सब सेम है सब सेम है अपडेट जल्दी करता हूँ मैं माना जूँ ठीक है बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार मिलते हैं आठ बजे वाले करेंट सेशन में करेंट अफेर के सेशन में चे बजे वाले आपके प्लस के सेशन में